हेलो फ्रेंड्स, welcome. कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। तो देखिए, आज लेकर आए हैं दिवाली पर जो बच जाती है ना मिठाई बासी, बस उसी बासी मिठाई की आज हम कलाकंद बनाकर तैयार करेंगे, बिल्कुल रबड़ी जैसा। तो यहाँ पे देखिए, मेरे पास है ना मावे की मिठाई बची हुई पड़ी थी, तो मैंने कुछ लड्डू बनाए थे, कुछ इस तरीके से खोपरा पाक की तरह इसे जमा लिया था। तो इसे मैं तोड़ लेती हूँ और तोड़ने के बाद में जब ये मिठाई हम सारी तोड़ लेंगे ना, तो बेसन की मिठाई हो फ्रेंड्स तो उसका थोड़ा आप अलग से ट्राई कीजिएगा। ये है मावे की मिठाई, उससे भी आप बना सकते हो, गीली चक्की बन सकती है उसकी भी। अगर बेसन की मिठाई बची हो तो उसकी भी आप गीली चक्की बना सकते हो। यहाँ पे मेरे पास मावे की मिठाई बची थी तो मैं इससे रबड़ी टाइप बनाऊँगी। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक गिलास भर के दूध। तो ये दूध को मैंने कढ़ाई के अंदर डाल दिया है और दूध हम उबलने देंगे। जब दूध दूध में हमारा एक दो उबाल आ गया है, उसके बाद फिर इसके अंदर जो हमने मिठाई को तोड़ के रखी थी ना, वो अच्छी बारीक कर ली है हमने और उसे डाल दिया है। तो सारी मिठाई डाल दी यहाँ पे मैंने और डालने के बाद में इसे चम्मच से चला दूँगी। तो ये देखिए, चमचे से चला दिया है मैंने और चलाने के बाद फिर इसके अंदर मैंने थोड़ा-थोड़ा करके ये मिठाई डाली थी। सारी मिठाई मैंने एक साथ नहीं डाली क्योंकि दूध को देखा था मैंने कि दूध हमारा कम नहीं पड़ जाए, क्योंकि मुझे इसे गीली ही रखनी है, एकदम सूखी सूखी नहीं बनाऊंगी इस मिठाई को, इसलिए मैंने थोड़ा-थोड़ा मिठाई को रोकते हुए ही मैंने दूध के अंदर डाली है। तो यहाँ पे देखिए, मैंने इसे अच्छे से चला लिया है और इसके अंदर जब अच्छे से बबूल आने लगे ना, तो उसके बाद फिर मैंने इसके अंदर एक चम्मच भर के मिल्क पाउडर डाल दिया है और मिल्क पाउडर डालने के बाद में फिर इसे चला दिया है। जब मिल्क पाउडर हमारा अच्छे से इसके अंदर मिल गया था तो उसके बाद फिर मैंने इसके अंदर डाला है फ्रेंड्स यहाँ पे चीनी। तो चीनी मैं थोड़ा कम ही डाल रही हूँ क्योंकि मिठाई के अंदर मैंने चीनी डाल रखा था, लेकिन दूध डाला है ना तो उससे थोड़ा फीकापन लगे। तो यहाँ पे मैंने एक छोटी चम्मच, डेढ़ चम्मच चीनी डाली है, थोड़ी सी इलायची का पाउडर डाल दिया है और बस इसे चला देंगे। जब ये चीनी हमारी गल जाएगी इसके अंदर और मिक्स हो जाएगी तो गैस को हम यहाँ पे बंद कर देंगे। तो ये बनकर तैयार हो गई है फ्रेंड्स रबड़ी वाली हमारी मिठाई। और ये इस तरीके से गर्मा गर्म रहेगी ना तो कोई भी खा लेगा, वरना ऐसे बासी मिठाई रखी रहती है ना घर में तो फिर नहीं तैयार ख़त्म होने के बाद में ये मिठाई नहीं खाई जाती है। तो बस इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये एक नई recipe बन जाती है। और ये देखिए, मैंने गीली रखी है, बिल्कुल इसे सूखी सूखी नहीं रखी, तो इसे ना बच्चों से लेकर बड़े तक पसंद करेंगे। मेरा यकीन मानिए बहुत अच्छी लगती है खाने में, और जब गर्मा गर्म इसे परोसेंगे आप तो बहुत अच्छी लगेगी खाने में। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इसके अंदर पिस्ता कतरन और बादाम डाल दिया है। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी, I hope कि आपको ये पसंद आई होगी। तो चलिए, ओके, बाय बाय।